राधे राधे मित्रों, आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल में। तो मित्रों, आज मैं चतुर्थी के चंद्रमा के दर्शन से लगने वाले दोष के बारे में बात करने वाली हूँ। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हो, ये चंद्र दर्शन गणेश चतुर्थी के पास ही होता है और इस समय अगर आप चंद्रमा का दर्शन कर लेते हो तो आपको दोष लग सकता है। तो इस वीडियो में आपको उस दोष के बारे में, उसके निवारण के बारे में बताऊंगी और उससे जुड़ी कुछ कथाओं के बारे में बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार गणेश चतुर्थी यानी भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी पर चंद्रमा को नहीं देखा जाता है, क्योंकि माना जाता है कि गणेश जी ने चंद्रमा को श्राप दिया था, इसलिए इस दिन चंद्रमा के दर्शन से बचना चाहिए। यदि कोई जाने अनजाने दर्शन कर लेता है तो उसे चंद्र दोष लग जाता है और साथ ही मान्यता अनुसार उस पर चोरी का झूठा इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। यदि भूलवश चंद्र दर्शन हो जाए तो क्या करें, चलिए उसका उपाय भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए अब जान लेते हैं आखिर क्यों नहीं देखना चाहिए चंद्रमा। एक बार श्री गणेश जी यात्रा कर रहे थे, तभी रास्ते में उन्हें चंद्रमा मिले। चंद्रमा को अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड था। चंद्रमा ने जब श्री गणेश को छोटे से चूहे पर सवार होकर आड़ी टेढ़ी चाल से चलता देखा तो उनकी हंसी निकल पड़ी। अपने रूप के गर्व में वे गणेश जी की विशेष आकृति का मजाक बनाने लगे। तब गणेश जी ने उन्हें श्राप दिया कि उसका यह रंग रूप खत्म हो जाएगा। चंद्रमा के शापित होने से सभी लोक में हाहाकार मच गया। चंद्रदेव को अपनी गलती का एहसास हुआ। वे बहुत उदास हो गए थे और श्री गणेश से क्षमा करने के लिए प्रार्थना करने लगे। अंततः भगवान गणेश ने उनके श्राप से मुक्त होने के लिए पूरी भक्ति और श्रद्धा के साथ गणेश चतुर्थी का व्रत रखने की सलाह दी। इस प्रकार पहले व्यक्ति जिन्होंने गणेश चतुर्थी का उपवास रखा था वे चंद्रमा थे। श्री गणेश के श्राप के कारण ही चतुर्थी के यह चंद्रमा श्रापित हो गया, लेकिन अन्य चतुर्थी पर चंद्र दर्शन के उपरांत ही व्रत खोला जाता है। तो मित्रों, चलिए एक कथा और भी है जो कि श्री कृष्ण से जुड़ी हुई है। भाद्रपद के शुक्ल चतुर्थी के दिन श्री कृष्ण जी ने चंद्रमा को देख लिया था। इसके चलते श्री कृष्ण जी पर सत्राजित यादव की मणि चुराने का आरोप लग गया था। उन्होंने चोरी के कलंक का सामना करा फिर उन्होंने खुद ही तलाश की कि आखिर वह मणि किसने चुराई है। मणि की खोज में उन्हें पता चला कि एक शेर यह मणि उठाकर ले गया था। वह मणि जामवंत को मिली थी। जामवंत ने उस मणि को अपनी पुत्री जामवती को दे दी थी। उस मणि के लिए श्री कृष्ण और जामवंत में युद्ध हुआ। बाद में जामवंत युद्ध करते करते थक गया तो पूछने लगा कि तुम कौन हो, तुम साधारण इंसान नहीं लगते। जब श्री कृष्ण ने अपना परिचय दिया, यह जानकर जामवंत ने न केवल मणि दी बल्कि उन्होंने अपनी पुत्री जामवती से उनका विवाह भी करा दिया। तो ये भी एक कथा चंद्र ये चतुर्थी के चंद्रमा से जुड़ी हुई है। तो मित्रों चलिए हम ये सारी कथाएं तो जान लिए हैं चतुर्थी के चंद्र दोष के बारे में, पर अब हम ये चंद्र दर्शन दोष का निवारण भी जान लेते हैं। तो श्री गणेश चतुर्थी के दिन चतुर्थी तिथि शुरू होने से लेकर ख़त्म होने तक चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए। यदि भूल से गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा के दर्शन हो गए हैं तो मिथ्या दोष से बचने के लिए श्यामंतक मणि वाली कथा सुनकर यथाशक्ति दान दक्षिणा देना चाहिए। और इस दोष का निवारण यही है मित्रों, अगर आप देख लेते हैं तो बस इस तरीके से इसका निवारण पा सकते हैं। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हो सके तो फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए कमेंट्स में राधे राधे लिखकर हमें मोटिवेट करें और इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। राधे राधे।